हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल एजूकेटड सरावस्ती में अगर आप नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए इससे आपको हमारी नए वीडियो का अपडेट मिलता रहें दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं जूलो जी के बारे में दोस्तो बिना देर की हम सुरू कर देते हैं वीडियो को जूलो जी के बारे में जूलो जी के बारे में हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं दोस्तो सबसे बेसिक चीज आपको definition पता होनी चाहिए जुलूजी की परिभासा होगी definition होगी जुलूजी is the branch of science which we study about animals जुलूजी जन्तु विज्ञान, विज्ञान की वो साका है जिसमें हम जानवरों के बारे में अध्यन करते हैं दोस्तो जुलूजी के बारे में अब हम पूरी तरीके से जाने जा रहे हैं दोस्तो जुलूजी को दो पार्ट में divide किया गया है एक non card data, एक card data non card data और card data के बीच में थोड़ा सा different है इसमें जो है एक card like structure पाई जाती है जो Latin word card data से लिए गई है जिसमें मतलब होता है having a card that is not a card दोस्तो अब हम बात करते हैं non card data के बारे non card data को दो पार्ट में divide किया गया है एक lower non card data, एक higher non card data और card data को भी दो पार्ट में divide किया गया है एक higher card data और दूसरा lower card data lower card data को नया नाम दिया गया है एक क्रेनियेटा और प्रोटो कार डेटा ऐसे ही हायर कार डेटा को भी दो नए नाम दिये गए हैं क्रेनियेटा और यू कार डेटा दोस्तों अब हम बात करते हैं लोवर नान कार डेटा और हायर नान कार डेटा के कुछ ऐसे फाइलम के बारे में जिनकी खोज बैग्यानकों ने की और उन फाइलमों के नाम अब हम बात करेंगे lower non car data के फाइलम और उसकी खोज किस बैग्यानिंग ने की तो दोस्तों सबसे पहले नाम आता है प्रोटो जोवा का जिसकी खोज gold passage नामक बैग्यानिंग ने 1814 S.V. में किया उसके बाद आता है पोरी फेरा जिसकी खोज रावर्ट ग्रांट नामक बैग्यानिंग ने 1825 इस्वी में किया उसके बाद नाम आता है सिलेंट टेटा का जिसकी खोज लिवकार्ट नामक बैग्यानिंग ने 1847 इस्वी में किया उसके बाद आता है फाइलम प्लेटी हेलमेंटीज जिसकी खोज गाइगन बार नामक बैग्यानिक ने 1869 में किया अब हम बात करेंगे हायर नान कार डेटा के बारे में इसकी कुछ फाइलम नीचे दिये गये हैं और उनके बैग्यानिकों के नाम और उसके बाद मोलसका बाई जांस्टन 1685 उसके बाद इकाइनो डर्मेटा बाई क्लीन 1734 दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज अपने दोस्तों को सेर कीजेगा बहुत बहुत धन्यवाद